नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं Bihar InShots. हर साल कटाव का दंश झेलने वाला कटिहार जिला के मनिहारी अनुमंडल, जहां पर हमेशा गंगा में कटाव की वजह से हजारों लोग प्रभावित होते हैं। और आपको बता दें कि पिछले दिनों मुख्यमंत्री ने मनिहारी अनुमंडल के बागमारा पंचायत का निरीक्षण भी किया था और गंगा कटाव में हो रहे तेजी को देखते हुए निरीक्षण कर और कई अधिकारियों को निर्देश भी दिए थे। उसके बाद अब जिला प्रशासन भी पूरी तरीके से मुस्तैद नजर आ रहा है। और आप इसी को लेकर आपको बता दें कि आज जल संसाधन विभाग एवं आपदा प्रबंधन विभाग के सचिव संजय अग्रवाल कुर्सैला के खेड़िया पत्थर टोला गाँव के नजदीक पहुंचे, जहाँ तेजी से हो रहे कटाव का मुआयना किया है। मुख्य अभियंताओं की टीम के साथ आपदा प्रबंधन विभाग के सचिव संजय अग्रवाल का इस विषय में क्या कुछ कहना है वो आप सुने।
देखिए, कटिहार के कई इलाकों में गंगा नदी और कोसी नदी के पास में कटाव की समस्या और शिकायतें प्राप्त हो रही थी। उसको लेकर के कल मुख्यमंत्री जी ने भी निरीक्षण किया था और उसके बाद उनका निर्देश हुआ कि कुछ अन्य इलाकों में भी समस्या है। तो आज हम लोगों ने सभी पदाधिकारियों के साथ बैठक भी की है और कई स्थानों का निरीक्षण भी किया गया है ताकि जो समस्या है उसका क्या समाधान हो सके। जो कुछ कुछ काम होते रहे हैं लेकिन समस्या यथावत बनी रह रही है, कुछ नए इलाकों में भी समस्या उत्पन्न हो रही है। तो इसका मुख्य कारण जो सिल्ट होता है, जो गाद का जमाव होता है, वो नदी के उस तरफ हो रहा है और नदी इस तरफ भाग रही है। तो उसका किस तरह समाधान किया जाए, गाद का निष्कासन कैसे किया जाए, उस पर काम होगा। और जहाँ जहाँ कटाव हो रहा है उसको किस प्रकार बचाया जा सके, उसके लिए कई प्रकार की तकनीकें हैं। तो हमारे जो इंजीनियर्स की टीम है वो सभी तरीकों पर विचार करेगी और जहाँ जैसा ज़रूरत होगा उस हिसाब से काम किया जाएगा ताकि कटाव से बचाव हो सके और नदी के पानी को रास्ता मिल सके। जब नदी के पानी को रास्ता नहीं मिल पाता तब वो काटना शुरू करता है। तो अब नदी के लिए पर्याप्त रास्ता भी रहे और कटाव से ज़मीन भी सुरक्षित रहे ताकि जो किसानों की ज़मीन कट रही है, कई जगह घर भी कट रहे हैं, तो उन सबको बचाया जा सके।
तो आपने सचिव संजय अग्रवाल को सुना, जिन्होंने साफ तौर पर कहा है कि मुख्यमंत्री के दौरे के बाद अब जिला प्रशासन मुस्तैद नजर आ रहा है और तमाम ऐसे कटाव वाले जगहों का निरीक्षण किया जा रहा है जिसमें स्थिति को सुधारा जा सके। आपको बता दें कि इस कटाव से हर साल हजारों की संख्या में लोग प्रभावित होते हैं और लोग जो खुद मेहनत करके अपना घर बनवाते हैं वो लोग खुद ही मजबूरन अपना घर तोड़ने को विवश हो जाते हैं और हजारों लोग पलायन भी यहाँ से कर जाते हैं। आपको बता दें कि इस कटाव के डर से अब वहाँ के स्थानीय लोग जो हैं बांध पर अपना आसरा बसाए हुए हैं, लेकिन फिर भी उन्हें कटाव का डर सता रहा है कि अगर इस बार कटाव हुआ तो वो फिर क्या करेंगे। इसी को लेकर आपको बता दें कि उसके बाद सचिव का कहना है कि कटिहार जिले के अलग-अलग इलाकों में हो रहे कटाव का निरीक्षण के निर्देश भी दिए गए हैं ताकि जो कटाव निरोधी कार्य है वो समय पर पूरा किया जा सके, क्योंकि हर साल यही स्थिति बनी रहती है और हर साल हजारों की संख्या में लोग इससे प्रभावित होते हैं। तो फिलहाल के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।